नवस्का दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्के भी तो आज की इस वीडियो में हम 2021 में दिये गए 200 से ज़्यादा पुरस्कार और सम्मान से जुड़े हुए प्रश्णों को हम लोग डिस्कस करेंगे तो अगर आपको NTPC CBT2 या फिर SSC CHSL का एक्जाम देना है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्पूर्ण है तो वीडियो की सुरुवात में हम लोग 9 और 10 मई को आपके NTPC CBT2 के एक्जाम में जो पुरस्कार पूछे गए थे उनको हम लोग डिस्कस करेंगे और उसके बाद में 2021 के जो भी आपके विविन फिल्ड में दिये गए पुरस्कार हैं उनसे जुड़े हुए प्रश्नों को डिस्कस करेंगे तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक करने के साथ अपने दोस्तों के साथ मिसेर जरूर करिएगा वीडियो की हम लोग सुरुआत करें उससे पहले मैं आपको बता दूँ कि 19 मई तक अनकेडमी के जितने भी कोर्सेज हैं उनके उपर एक बहुत ही सांदार ओफर चल लहा है तो अगर आप किसी भी एक्जाम के लिए अनकेडमी का कोई भी कोर्स पर चेज करना चाहते हैं तो ये आपके लिए सबसे बहतरीन मौका है यहाँ पर अगर आप किसी भी course के लिए KV10 code का यूज़ करेंगे तो आपको तुरंत 20% का discount Unacademy की तरफ से दिया जाएगा बाकी Unacademy के किसी भी course के बारे में आपको जानकारी चाहिए या फिर Unacademy के किसी भी course पर आपको maximum discount चाहिए तो उसके लिए इस WhatsApp नंबर पर आप मुझसे contact कर सकते हैं अगर आपके कोई doubt होते हैं, कोई सवाल होते हैं तो उसके लिए भी आप लोग इस नंबर पर contact कर सकते हैं Unacademy के उपर मेरी live class भी होती है जिसमें हम लोग TCS के pattern पर जो भी प्रेशन आपके विभिन पर इच्छाओं में पूछे गए हैं उन प्रेशनों को discuss करते हैं तो अगर आप इन classes को join करना चाहते हैं तो नीचे description में ही आपको मेरी profile के link मिलेगी उस पे click करके आप मुझे Unacademy के उपर follow कर सकते हैं तो चलिए अब इस वीडियो के हम सुरुआत करते हैं पहला प्रशन है कि जियान लोईगी डोना रुमा कौन थे जिनका नाम जुलाई 2021 में खवरों में आया था अब वैसे ये direct आपके पुरस्कार का प्रशन नहीं है लेकिन अगर आपको पता हो जो पिछले साल यूरो कप हुआ था उसमें इटली की टीम बिजीता रही थी और इस टूनामेंट में जो player of the tournament का पुरस्कार है वो जियान लोईगी डोना रुमा को ही मिला था तो indirectly ये पुरस्कार से ही था और जियान लोईगी डोना रुमा एक हमारे खिलाडी है तो इस पुरस्कार का C option हो जाएगा correct अगला पुछा गया कि किस पूर्व athlete को BBC Indian Sports Women of the Year 2021 में Lifetime Achievement Award से समानित किया गया तो पिछले साल यानि की 2021 में ये पुरस्कार अंजू बाविज जॉर्ज को मिला था और इस साल यानि की 2022 के अगर हम लोग बात करते हैं तो ये जो पुरस्कार है वो आपके करणम मल्ले सुरी को मिला है तो दोनु नाम आपको ध्यान रखने है C option हो जाएगा यहाँ पर correct अगला प्रश्न पूछा गया था कि अविनास सावले ने 2021 में नेता जी सुवास चंदर राष्टिय संस्थान में नेशनल फेडरेशन कप सीनियर अथलेटिक सेंपिंसिप में पुरसों की 3000 मीटर इस टीपल चेस कितने समय में जीती थी तो जीतने के बाद इनको भी पुरस्कृत किया गया था तो ये भी इंडिरेक्ट तरीके से आपके पुरस्कार का ही प्रश्न है हाला कि ये प्रश्न काफी ज्यादा tough था और इसके लिए option C हो जाएगा correct यानि की 8 मिनट 20.2 जीरो सेकंड में इन्हों ने ये रेस जीती थी अगला प्रश्न की 3 अगस 2021 को बील मास्टर ओपन जीत कर भारत के 79 ग्राज़ मास्टर कौन बनी है तो इनका नाम है हरसित राजा क्या राम है हरसित राजा इनका नाम है तो इस प्रश्न का C option हो जाएगा correct बाकी जो हमारे 17 ग्राज़ मास्टर पेशले साल बनी उनका नाम राजा रित्विक है 71 नमबर के हमारे संकल्प गुपता है 72 नमबर के मित्रभा गुहा है और 73 नमबर के हैं भारत सुब्रामन्यम तो ये सारे नाम भी आपको ध्यारतने है अगला प्रश्न पूछा गया कि निम्न मेशे किसे जून 2021 में Central European University Open Society Award के सरबोच पुरस्कार से सम्मानित किया गया था तो ये जो पुरस्कार है वो दिया गया था केके सैलजा को किसे मिला था? केके सैलजा जो की हमारे केरल की पूर्व स्वास्त मंत्री थी तो इस प्रश्न के लिए C option हो जाएगा करग अगला प्रश्न आपके खेल के पुरस्कार से था कि 3 सितंबर 2021 को किस भारते निसाने बाज ने पैरालंपिक के एकल संस्क्रण में दो पैरालंपिक पदक जीते थे तो एक इन्होंने गोल्ड जीता था दूसरा ब्रॉंज था नाम इनका अवनी लेखारा है और ये हमारे राजस्थान राजी की खिलाडी है तो इस प्रश्न का D option हो जाएगा करग अगला प्रश्न पूछा गया था कि उप सहरा अफरीका में आय और खाद्य उत्पादन में सुधार करने वाले ट्रॉपिकल लेग्यूम्स प्रोजेक्ट के लिए हमारे किस संस्थान को अफरीका खाद्य पूरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया था तो ये जो संस्थान है इसका नाम है अंतर राष्टिय अर्ध सुस्क उष्न कडिवन्दिय फसल अमसंधान संस्थान ये आपके हैदराबाद में इस्थित है और इसी को अफरीका खाद्य पूरस्कार 2021 मिला था तो बी आप्सन हो जागा करक अगला प्रश्न पूछा गया कि विलेरिया लुइसेली को उनके किस उपन्यास के लिए अंतर राष्टिय डबलिन साहित्य पूरस्कार 2021 पूरस्कार 2021 पूरस्कार तो ये जो इनका नौवल है इसका नाम है Lost Children Archive क्या नाम है? Lost Children Archive इसका नाम है तो इस प्रश्न का A option हो जाएगा अगला पूछा गया था कि भारत के वे पहले अधिकारी कौन है जिन्हे जेंडर लेडर्शिप एंड इंपक्ट स्रेणी के तहत फरवरी 2021 केस में सैंक्त राष्ट एसिया पर्यावरण परवर्तन पूरस्कार से सम्मानित किया गया तो यह जो हमारा पूरस्कार है वो सस्मिताल लेंका को मिला था किसे मिला था? सस्मिताल लेंका को यह पूरस्कार मिला था तो यहाँ पर A option हो जाएगा अगला प्रश्न पूछा गया कि 15 फरवरी 2021 को निम्न में से किस लेखक को Sanctuary Lifetime Service Award 2020 से सम्मानित किया गया तो ध्यान कियेगा यह जो पुरस्कार है वह S. Theodore भासकरन को दिया गया था तो इस प्रश्न का C option हो जाएगा आपको पता होना चाहिए कि यह हमारे एक बहुती फेमस राइटर है और इनही को Sanctuary Nature Foundation के द्वारा पिशले साल Sanctuary Lifetime Service Award 2020 से सम्मानित किया गया था एक प्रश्न और पूछा गया था हलाकि यह खेल से था लेकिन आपके पदक से जुड़ा हुआ है कि 2021 में ASBC, ACI, EVA और Junior Boxing Championship में भारत ने कुल कितने पदक जीते थे तो ये तो ऐसे अपने आप में बहुत एटा प्रश्न था भारत ने यहाँ पर टोटल 49 मेडल जीते थे और उप्सन B हो जागा यहाँ पर तो आप लोग देख सकते हैं 49 मेडल भारत ने जीते थे जिसमें से 15 आपके गोल्ड थे 10 सिल्वर था और 14 यहाँ पर था ब्राउन मेडल अगला प्रश्न पूछा गया कि इनमें से किसे NSZ Counter IED और Counter Terrorism Innovator Award 2021 से सम्मानित किया गया था तो यह जो परस्कार है वो हमारे सैलेस गणपुले को मिला था किसे मिला था सैलेस गणपुले को यह परस्कार मिला था तो यहाँ पर आप्सन भी हो जाएगा करेक्ट सैलेस गणपुले की अगर हम लोग बात करते हैं तो यह हमारे IIT रोडकी के एक प्रोफेसर है और आपको पता होना चाहिए कि इनके द्वारा एक हमारा ब्लास्ट रिजिस्टेंस हेलमेट डबलब किया गया था और इसी के लिए इनको NSG काउंटर IED और काउंटर टेररिज्म इनोवेटर अवार्ड 2021 से समानित किया गया था तो यह सारे वे प्रेशन थे जो कि आपके तीन सिप्ट में पोचे गये थे अब यहां से हम लोग जो भी आपके topic wise अवार्ड दिये गए चाहे वह राष्टी अस्तर का हो अंतराष्टी अस्तर का हो खेल का हो या फिर फिल्म का हो उन सभी के बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे हम सुरुआत करते हैं पहला प्रशन है कि गया हुँआ प्रथम नाम के NGO को दिया गया है प्रथम नाम का जो NGO है उसे यह प्रशकार मिला है तो option हमारा B हो जाएगा correct अच्छा अगर आपसे यह पूँछ लिया जाए कि 2020 में यह प्रशकार किसको मिला था तो 2020 में मिला था देविड अटन बारो को फिलहाल option B हो जाएगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि वर्श 2021 के लिए अंग्रेजी भासा में जो साहित यकादमी पुरस्कार है उसके लिए किसको चुना गया तो ये अभी दिसंबर के लाश्ट में दिये गए है ध्यान अखियेगा अंग्रेजी भासा का जो परश्कार है ये मिला है नमिता गोखले को क्या नाम है नमिता गोखले का नाम है तो option फिलहाल B हो जाएगा correct अच्छा नमिता गोखले को क्यों यो परश्कार मिला है क्योंकि इनके द्वारा एक उपन्यास लिखा गया जिसका नाम है Things to Leave Behind यानि कि वे चीजें जिन्हें आप पीछे छोड़ सकते हैं तो इस नाम से इन्होंने अंग्रेजी में एक उपन्यास लिखा था और उसी के लिए नमिता गोखले को अंग्रेजी भासा का सहत अकादमी पुरसकार मिला है तो B हो जाएगा Correct अगला प्रशन है कि वर्ष 2020 में हिंदी भासा के लिए किसे सहत अकादमी अवार्ट से सम्मानित किया गया तो अगर हम हिंदी भासा की बात करें तो ये पुरसकार मिला है दया प्रकास सिनहा को किसे दिया गया दया प्रकास सिनहा को मिला है तो option फिलहाल D हो जाएगा Correct अच्छा इन्होंने क्या लिखा है तो ध्यान रखेगा इन्होंने एक नाटक लिखा है जिसका नाम है समराट असोक तो ध्यान रखेंगे आप लोग समराट असोक नाम के नाटक के लिए दया प्रकास सिनहा को मिला है हिंदी का साहित्यकादमी पुरस्कार तो ओप्सन D होगा करड़ अगला प्रश्न है कि वर्स 2021 के लिए प्रतेश्ठित यजू थचन पुरस्कार के लिए किसे चुना गया तो यजू थचन जो पुरस्कार है ये साहित के छेत्र में केरल की सरकार देती है और इस साल ये पुरस्कार मिला है पी वल साला को किसे मिला पी वल साला को मिला है तो ओ सम्बर 2021 केस में 2017 से 19 के लिए किसको साथ में डाक्टर MS स्वामिनाथन पुरसकार से सम्मानित किया गया तो यह जो पुरसकार है यह मिला है हमारे बी परवीन राओ को कौन है यह तो जो तिलंगाना के किरसी भी सुविद्याले है उसके इस समय यह चांसलर है और उन्ही को यह होगा फिलहाल करेक्ट अगला प्रशन है कि हाल ही में किसने मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड जीता है मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड की बात करें तो यह पुरसकार मिला है अनिल प्रकास जोसी को इस साल इनको पदमभूसन पुरसकार भी दिया गया है तो जरूर ध्या तो आपको याद अखना है असमीज भासा के हमारे रायटर है जिनका नाम है नीलमडी फूकन तो नीलमडी फूकन साहब को 56 ग्यानपेट पूरसकार से सम्मानित किया गया और ग्यानपेट पूरशकारों के बारे में आप सभी को पता होना चाहिए कि 1965 में इस पुरस्कार की शुरुवात होई थी G.S. कुरूप सहब को पहली बार ग्यान पीट पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और अभी जो 56 ग्यान पीट पुरस्कार है ये मिला है नील मडी फूकन सहब को तो यहाँ पर आप इन्हें देख सकते हैं अगला प्रशन है कि दिसंबर 2021 में जो 57 ग्यान पीट पुरस्कार है इससे किसको सम्मानित किया गया तो यह हमारे कौंकडी भासा के राइटर है नाम इनका है दामोदर मोजे क्या नाम है दामोदर मोजो इनका नाम है जिनको 57 ग्यानपरिट पुरसकार से सम्मानित किया गया तो option C हो जागा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि दिसंबर 2020 में किस राजी की पुलिस को प्रेशिडेंट्स कलर से सम्मानित किया गया तो यह जो पुरसकार है यह हिमाचल प्रदेश की पुलिस को मिला है ध्यान रखिएगा जो हिमाचल प्रदेश की पुलिस है यह हमारे देश की आठ्मी पुलिस बन गई है जिसको प्रेशिडेंट कलर अवार्ड मिला है तो फिलहाल option A होगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि सितंबर 2020 में किस राज में इस्थिद एडन तट को ब्लू फ्लैग प्रमाणन से सम्मानित किया गया तो यह जो ब्लू फ्लैग प्रमाणन है यह मिला है आपके पुलू चेरी के तट को ध्यान कियेगा ब्लू फ्लैग प्रमाणन एक हमारे तटो को दिया जाने वाला विस्सेश प्रकार का सम्मान है जो की बहुत ही टफ क्राइटेरिया के आधार पर दिया जाता है तो ये मिला है आपके एदन टट को जो की पुडू चेरी में है तो D होगा फिलहाल करेक्ट अगला प्रशन है कि सितंबर 2020 में किस राज में इस्थित कोलम तट को ब्लू फ्लैग प्रमाणन से सम्मानित किया गया तो ये जो कोलम तट है ये आपको मिलेगा तमिल नाडू में कहां पर है तमिल नाडू में है तो आप्शन फिलहाल के लिए C हो जाएगा अब आपको कुछ और जरूरी चीज़ें ध्यान रखनी है जैसे कि ये जो ब्लू फ्लैग प्रमाणन होता है ये डेनमार की एक संस्था है जिसका नाम है FEE यानि कि Foundation for Environment Education इसी के द्वारा ये पुरस्कार यानि कि ये सम्मान दिया जाता है सबसे पहला बीच हमारे यहां का है चंद्रभागा बीच उडिसा का जिसको ये पुरस्कार मिल चुका है तो टोटल अभी तक हमारे देश के 11 बीच को ये पुरस्कार मिला हुआ है Option C हो जाएगा यहां पर Correct अगला प्रशन है कि वर्ष 2020 के लिए जो तीसवा परतेश्ठित ब्यास सम्मान है इससे किसको सम्मानित किया गया तो ध्यान रखिएगा अगर हम तीसवे ब्यास सम्मान की बात करते हैं तो ये मिला है सरत पगारे को किसे मिला है सरत पगारे साहब को मिला तो Option A हो जाएगा Correct इनके द्वारा एक Novel लिखा गया जिसका नाम है पाटली पुत्रू की सामागरी तो इसके लिए इनको ये पुरस्कार केके बिल्ला फाउंडेशन ने दिया है Option A होगा Correct अगला प्रशन है कि वर्शे 2020 के लिए किस लेखक को सरस्वती सम्मान से सम्मानित किया गया तो जो सरस्वती सम्मान है ये दिया गया है हमारे सरन कुमार लिंबाले को किसको मिला है सरन कुमार लिंबाले साहब को मिला Option D हो जाएगा Correct तो ध्यान रखिएगा ये हमारे मराठी भासा के राइटर है इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई जिसका नाम है सनातन और उसी पुस्तक के लिए इनको सरसोती सम्मान दिया गया है तीस्वा ओप्सन डी हो जाएगा करक अगला प्रशन है कि मार्चे 2020 में किसे बिहारी प कोहरा साहब को तसलीमा संघर्स और साहित नाम की एक इन्हों ने रचना की थी जिसके लिए केके विल्ला फाउंडेशन ने इनको ये पुरस्कार दिया है तो ऑप्सन ए हो जाएगा करक अगला प्रशन है कि जनवरी 2020 में इनमें से किसे महाबीर चक्र से सम्मानित किया गया तो जो चाइना के साथ में गैलवान घाटी में इंसिडेंट हुआ था उसमें हमारे जो मेजर संतोस बाबू है इनका निधन हो गया था तो इन्ही को 2021 में मर्डो प्रांथ महाबीर चक्र दिया गया है ऑप्सन फिलहाल के लिए D हो जाएगा करक अगला प्रशन है कि वर्ष जिनको ये पुरसकार मिला है तो एक तो है महेंदर गिरी साहब एक है आपके सतीस सुंदरम तो दोनों के नाम ध्यान अक्येगा ऑप्सन फिलहाल C होगा करक अगला प्रशन है बहुत यही जादा महत्पूर्ण कि वर्ष 2020 के लिए किसे गांधी सांती पुरसकार से सम्मानि की गई थी गांधी जी कि हमारे 125 में जनम दिवस के आउसर पर आप्सन यहां पर सेख मुझीबूर रह्मान हो जाएगा फिलहाल करक ध्यान रखेगा कि 2019 के लिए ये कुबूस बिन सैद को मिला है और 2018 के लिए योही ही सासा कावा को ये पुरसकार दिया गया है अगला प्र हमारा सुबास चंदर बोस आपदा प्रवंधन पुरसकार होता है ये टोटल दो कटेगरी में दिया जाता है तो ब्यक्तिगत स्रेणी में ये मिला है राजेंदर कुमार भंडारी को आप्सन यहां पर ए हो जागा फिलहाल करक तो ये देख सकते हैं राजेंदर कुमार दिन पर 23 जनवरी को ये पुरसकार दिया गया अगला प्रश्न है कि जनवरी 2020 में संस्थागस रेणी में सुबास चंदर बोस आपदा प्रवंधन पुरसकार से किसको सम्मानित किया गया तो अगर हम लोग संस्थागस रेणी की बात करें तो ये मिला है सीड़्स को सीड्स और इसी को यहां पर दिया गया है 2021 में option C होगा correct अगला प्रश्ण है कि नॉम्बर 2020 में किसे टाटा लिटरेचर लाइफ टाइम अचीमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया तो ये पुरसकार मिला है हमारे देश की एक मसहूर लेखक है नाम इनका है अनीता दिसाई क्या ना के दोरान अनीता दिसाई जी को यह पुरसकार मिला है C होगा correct अगर आपसे 2020 वाला पूंच लिया जाए तो ध्यान रखेगा 2020 वाला जो पुरसकार है वो मिला है रसकिन बॉन्ड को अगला प्रश्ण है कि वर्थ से 2021 के लिए कितने बैक्तियों को सांती सुरूब भटनागर पुरसकार से सम्मानित किया गया तो यह जो सांती सुरूब भटनागर पुरसकार है यह दिया गया है टोटल 11 बैक्तियों को कितने लोगों को 11 लोगों को यह पुरसकार मिला है तो option हमारा D हो जाएगा correct अब पुरसकार के बारे में आप लोग यह धिया रखेगा कि बिग् सकते हैं उन 11 लोगों के नाम जिनको यह पुरसकार 2021 में मिला है अगला प्रशन है कि नौबर 2020 में किसे तेंजिंग नौरगे राष्टिय साहसिक पुरसकार से सम्मानित किया गया तो वैसे यह पुरसकार साथ लोगों को मिला है आपको दो नाम जरूर ध्या रखने हैं जो क क्योंकि यह हमारे लेटिनेंट जनरल हैं आप्सन यहाँ पर डी हो जाएगा फिलहाल करक्त इसके अलावा महराश्ट की एक प्रियंका मोहिते हैं उनको भी यहाँ पर तेंजिंग नोरगी राष्टिय साहसिक पुरसकार मिला है तो डी होगा करक्त अगला प्रशन है कि नौ पिछले साल निधन भी हुआ है यह आपको ध्यार रखना है तो आप्सन फिलहाल डी हो जाएगा करक्त पुनीत राजकुमार की बात करें तो यह हमारे कंड़ भासा के एक बहुत ही सुपर अब नीता थे जिनका पिछले साल निधन हो गया 46 साल की एज में और उन्हीं को यह पुरसकार दिया जाएगा डी होगा करक्त अगला प्रशन है कि नौमबर 2020 में किस राजक को पहले इंस्पारिंग रीजनल लीडर्सिप अवार्ड से समानित किया गया तो यह जो पुरसका अगला प्रशन है कि हाल ही में किस बैंक को मोस्ट इनोवेटिव बेस्ट प्रैक्टिस 2021 के लिए CII-DX पुरसकार दिया गया तो यह मिला है HDFC बैंक को ध्यानत कियेगा ऑप्शन डी हो जाएगा करक्त अगला प्रशन है कि हाल ही में किस ने Global Environment and Climate Action सिटजन अवाद 2021 जीता है तो यह जो पुरसकार है इसको जीता है बिरल सुधीर भाई दिसाई ने जीता है तो ऑप्शन ए होगा यहाँ पर करक्त अगला प्रशन है कि दिसंबर 2020 में किस उद्योग पती को असम भायू पुरसकार से सम्मानित किया गया तो यह जो अस रतन टाड़ा साहब को रतन टाटा त्रेस्ट इसने कैंसर के लिए बहुती सांदार काम किया है असम राज में और इसी के लिए असम की सरकार के दौरार इनको असम भायू पुरस्कार दिया गया, B हो जाएगा फिलहाल, correct, अगला प्रश्न है, कि हाल ही में किसे, राष्टिय फ्लोरेंस, 9 टिंगल, अवार्ड 2020 से सम्मानित किया गया, तो ये जो पुरस्कार है, ये दिया गया है, S.V. सरस्ति को, किसे मिला है, S.V. सरस्ति को मिला है, त तो ये मिला है, AIMS दिल्ली के निदेशक, रणदीप गुलेरिया को, किसे मिला, AIMS दिल्ली के निदेशक, रणदीप गुलेरिया को, तो D होगा, फिलहाल, correct, अगला प्रश्न है, कि अक्टूबर 2021 में, A.S.I. के द्वारा, किसको आर्यभट पुरस्कार से सम्मानित किया तो ये जो आर्यभट पुरस्कार है, ये मिला है हमारे DRDO के जो परमुक हैं, जिनका नाम है G.S.Reddy, तो नाम जरूर ध्यान रखेगा, G.S.Reddy साब को ये पुरस्कार दिया गया है, और अप्शन फिलहाल के लिए A हो जागए यहाँ पर, correct, तो A.S.I.O.C. अप्रश्न है, क ये मिला है हमारे उपराश्ट्रती यमवी नाइडू जी को, आप्शन फिलहाल सी हो जागए यहाँ पर, correct, अगला प्रश्न है, कि जुलाई 2020 में, I.C.A.R. नार्मन बोर्लाग पुरस्कार से किसको सम्मानित किया गया, तो ये हमारे DRDO के एक साइंटिस्ट है, नाम इनका ह काजल चक्रवर्ती, क्या नाम है, काजल चक्रवर्ती नाम है, और ये पुरुस है, तो महिला इनको मैं समझ येगा, ये देख सकते हैं, ये हमारे पुरुस है, काजल चक्रवर्ती साहब, जो कि I.C.A.R. के मुख्यबै ज्यानिक है, इन्हीं को ये परश्कार मिला है, D. 2020 में किसे राष्टिय इवा पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो ये जो राष्टिय इवा पुरस्कार है, ये मिला है मुहम्मद आजम साहब को, किसे मिला मुहम्मद आजम साहब को मिला, हमारे जो खेल और इवा मामलों के मंतरी हैं, अनुराग ठाकुर जी, उन्हीं के द्वारा ये पुरस्कार दिया गया है तो option C हो जाएगा फिरहाल correct अगला प्रशन है कि राष्ट पती रामनात कोविंद जी के द्वारा वर्स 2021 के लिए कितने ब्यक्तियों को बीरता पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो ये जो बीरता पुरस्कार है total मिला है 144 लोगों को अ हमारे जम्मू कास्मेर पुलिस के ASI बाबु राम को इनका निधन हो गया है और मरणो प्रांद इनको दिया गया है असोक चक्र असोक चक्र हमारे लिए इसलिए इतना ज़्यादा खास है क्योंकि सांती के समय में दिया जाने वाला यह सबसे बड़ा बेरता पुरस्कार है और यह मिला है ASI बाबु राम को तो जरूर इनका नाम ध्यान रखेगा ऑप्सन A होगा यहाँ पर करक अगला प्रशन है कि अगस्त 2021 केस में किस राजने नैसकॉम आर्टीफीशल इंट्लीजेंस गेम चेंजर अवार्ड जीता है तो यह जो पुरस्कार है इसको जीत लिया पुरस्कारों से सम्मानित किया गया तो यह जो पुरस्कार है यह मिला है जगदीश भगवती और सी रंग राजन को ध्यान कियेगा दो लोगों को यह मिला है तो ऑप्सन फिलाल D यानि की A और B हो जाएगा यहाँ पर करक तो कोलंबिया पे सुविद्याले के प्रोफेसर ह और आपको पता होगा कि हमारे RBI के पूर्व गवर्नर रह चुके हैं सीरंग राजन साहब इन्हीं दोनों को अर्थसास्त के फिल्ड में योगदान के लिए पुरस्कार दिया गया तो D होगा करक अगला प्रश्न है कि अगस्त दो हजार केस में किसे लोकमाने तिलक राष् हल सब्केस में प्रतिश्ठdock मंहाराष्ट भूषण पुरसकार से सम्मानित किया गया तो यह जो पुरसकार है यह मिला है हमारी जो गाईका है आजसा बहसलेजी तो ध्यान रखेंगा इनके बारे में महाराश्टकी सरकार ने इनको पुरसकार दिया ओप्सर Ilh 2 हो जाये ये मिला है आन्द प्रदेश के गवर्नर बीबी हर्चंदन को, आप्सन यहाँ पर A हो जाएगा फिलहाल करेक्ट, तो देख सकते हैं, M.V. नायडो जी के द्वारा ये पुरसकार दिया गया है, उडिशा के कटक में, आप्सन A हो जाएगा करेक्ट, अगला प्रशन है, कि हिं 2021 के लिए मिला है, और ये आप से पूचा जा रहा है 2020 का, तो द्यानकी गए2020 वाला पिशले साल ही दिया गया था, तो ये मिला था अनामिका को, किसको मिला था, अनामिका को, तोकरी में दिगंत नाम की इनकी एक रचना है, उसी के लिए 2020 का हिंदी भासा का स्थाहत पुरसक है वो मिला था अरुन्धती सुब्रामन्यम को इस साल नमिता गोखले को मिला है और 2020 वाला मिला है अरुन्धती सुब्रामन्यम को और इनकी रचना है तो दोनों के नाम आपको यहां पर ध्यान रखने हैं अगला प्रशन है कि मार्च 2021 में किस राज्य को 6 रोग के छेतर में कारे करने के लिए राश्टिय पुरसकार से सम्मानित किया गया आपको पता होना चाहिए कि 2025 हमने टार्गेट रखा हुआ है कि अपने देश से हम लोग टीबी को समाप्त कर देंगे और इसमें बहतर काम किया है केरल राज ने तो आप्सन फिलहाल भी हो जाएगा करेक्ट अगला प्रशन है कि वर्शे 2021 को किस राज की सरकार के द्वारा सिच्छा के वर्श के रूप में घोसित किया गया तो जो आपके सिच्छा का वर्श है इ एक हजार करोन रुपए का हम लोग निवेश करेंगे और 2021 को इन्होंने समर्पित किया इयर आफ एज्यूकेशन की रूप में तो सी हो जाएगा करक्ट अगला प्रशन है कि फरवरी 2000 केस में साइंस एंड इंजिनरिंग रिसर्च बोर्ड के द्वारा किसको महिला उत्क्रि रितू गुपता तो ध्यान रखिएगा सर्व ने यहां पर चार महिलाओं को परशकार दिया 2020 में डाक्टर सोभना कपूर डाक्टर अंतरा बनेर जी डाक्टर सोनू गाधी और डाक्टर रितू गुपता तो इह हो जाएगा करक्ट अगला प्रशन है कि वर्स 2000 केस में कितन करक्ट अगला प्रशन है कि जून 2021 में घोसित स्मार्ट सिटी अवार्ट 2020 में कौन सा सहर आपके टॉप पोजीशन पर रहा है तो टॉप पे रहे हैं दो सहर एक है इंदौर दूसरा है सूरत तो आप्शन फिलहाल डी होगा यहां पर करक्ट अगला प्रशन है कि फरवरी 2020 म किस CM को स्कॉच CM of the Year के पुरस्कार से समानित किया गया तो यह जो पुरस्कार है वो मिला है हमारे जगन मोहन रेड़ी साहब को आप सभी को पता होगा कि आन्द परदीश राज के यह CM है और इनहीं को यहां पर CM of the Year का पुरस्कार मिला आप्शन ए हो जाएगा फिलहाल किस भारती हवाई अड़े को wise of the customer पुरस्कार से समानित किया गया तो यह जो पुरस्कार है वो मिला है हमारे बैंगलूरू के कैमपा गोड़ा हवाई अड़े को तो फिलहाल के लिए आप्शन यहां पर B हो जाएगा करक अगला प्रशन है कि किस राज की सरकार को स्रेणी प्रथम में इपंचायत पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो यह जो इपंचायत पुरस्कार है यह दिया गया है उत्तर प्रदेश की सरकार को किसको दिया गया उत्तर प्रदेश की सरकार को दिया गया प्रथम सरेणी में तो option यहां पर D हो जाएगा करक अगला प्रशन है बिल्कुल मतलब कुडा टाइप वाला ही प्रशन आप इसको कह सकते हैं कि अपरायल 2021 में किस केंद्रिय मंत्री के द्वारा AICTE लीलावती पुरसकार 2020 दिये गए तो ये जो पुरसकार है उस समय के हमारे जो सिच्छा मंत्री थे रमेज पोखरियाल निसंग साहब इनके द्व द्वारा दिया गया था तो B होगा फिलहार करेक्ट ये देख सकते हैं पांच कटेगरी में ये पुरसकार दिये गए थे और कटेगरी वायच आप लोग यहां पर देख सकते हैं अगला प्रशन है कि उत्तर प्रदेश राजी सरकार के द्वारा किसे भारत भारती सम्मान द चिल्वारा हिज 2021 सम्मान से सम्मानित किया गया तो ये जो पुरसकार है ये मिला है कवसल्या संकर को किसे मिला कावसल्या संकर को मिला option A हो जाएगा correct तो ये देख सकते हैं हमारे तमिल नाडों की एक जाति विरोधी और मानोवा धिकारों के लिए काम करने वाले कार्य करता है कौसलिया संकर जिनको अमेरिकी कांसलेट ने ये पुरसकार दिया है तो यह होगा करेक्ट अगला प्रशन है कि जनवरी 2020 में कितने लोगों को मदर टेरेसा मेमोरियल अवार्ड फॉर सोशल जेस्टिस के लिए समानित किया गया उपर जो मैंने बताया था वो 2021 के लिए था ये 2020 के लिए ये टोटल मिला था पांच टोगों को तो यह होगा करेक्ट यह देख सकते हैं केके सैल जा विकास खन्ना आई इसले साल छटे राष्टे डिजिटल अवार्ड 2020 दिये गये थे तो आपको बताना है कि पहली बार ये पुरस्कार कब दिया गया था तो पहली बार ये पुरस्कार दिया गया था 2010 में ऑप्सन यहां पर डी हो जाएगा करेक्ट तो आपको थोड़ी स्रेणी भी याद अख और प्रवासी समिक और रोजगार सेतु पोर्टल जो की है MP का तो ये सारे चीजें भी आप लोग ध्या रखेंगे आखरी प्रेशन है कि वर से 2020 के प्रतेश्टित इंजीनियर प्रसकार से किसको सम्मानित किया गया तो ये जो प्रसकार है ये मिला है हमारे रेलवे बोर्ट और पहले से ये ओ थे बीके यादो उनको प्रतेश्टित इंजीनियर प्रसकार से सम्मानित किया गया पहला प्रशन है कि फोप्स के द्वारा जारी बिस्वकी 2021 में सबसे सक्तिसाली महिलाओं के सूची में कौन रहा है सिर्स पर तो ध्यान कियेगा सबसे सक्तिसाली महिला बन गई है, नाम इनका है Mackenzie Scott, क्या नाम है, Mackenzie Scott इनका नाम है, option यहाँ पर A हो जाएगा, correct, तो Forbes के द्वारा यहाँ पर यह सूची जारी की गई, सबसे सक्तिसाली महिला Mackenzie Scott है, दूसरे नमबर पर आ गई है, अमेरिका की जो उपराश्पती है, जिनका नाम है कमला बुआ, त बिहान कियेगा, तो A हो जाएगा, correct, अगला प्रशन है, कि वर्ष 2020 के लिए, किन भारतिये को अंतर राष्टिये बाल सांती परस्कार से सम्मानित किया गया, तो यह जो परस्कार है, यह हमारे दिल्ली के दो छात्रों को मिला है, एक का नाम है बिहान अग्रवाल, और एक क सकते हैं, हमारे देश के जो नूबर पुरसकार बजीता है, अमरत्य सेंज साहब, उनके द्वारा इनको पुरसकार दिया गया है, तो option A होगा, correct, अगला प्रशन है, कि दिसम्बर 2021 में, हमारे जो PMH नरेंदर मोधी साहब, इनको किस देश के द्वारा, order of the dragon king award से सम्मानित क दिया गया, तो ये जो पुरसकार है, ये दिया है भूटान की सरकार ने, किस ने दिया, भूटान की सरकार ने दिया है, तो option C हो जाएगा correct, अब ये प्रशने तो बहुत ही जादा महत्पूर्ण है, क्योंकि अगर हमारे PM को कोई पुरसकार मिलता है, तो वह वैसे भी अप सारे PM सहाब को दिया हुआ है, चाहें साथी अरब हो, अफगानिस्तान हो, ये सारे पुरसकार आप ध्यान रखिएगा, पिछले दो सालों की बात करें, तो United State ने इनको 2020 में Legion of Merit दिया था, और अभी 2020 में भूटान ने इनको दिया है, Order of the Dragon King, तो ध्यान रखिएगा, C हो ज ने 2020 की, तो जो बाइडन और हमारी जो कमलाब हुआ है, वो रही थी Time Person of the Year, लेकिन इस साल नहीं है, Elon Musk, आप सभी को पता होगा, कि इस साल ये दुनिया के सबसे अमीर ब्यक्तियों में भी सामिल हो गए थे, यानि कि सबसे अमीर ब्यक्ति भी बन गए थे, और ये आपके Tesla और SpaceX कमपनी के मालिक हैं, और इनी को Time Magazine ने Person of the Year चुना है, तो B होगा Correct, अगला प्रशन है कि, अक्टूबर 2021 में किसको सखारोव पुरसकार से सम्मानित किया गया, ये भी काफी महत्पूर्ण है, तो ध्यान रखिएगा जो Alexei Navalny है, क्या नाम है Alexei Navalny, इनको सखारोव पुर के नेता हैं, और इनको जहर दे करके मानने का प्रयास किया गया था, तो इसी लिए ध्यान रखिएगा, Alexei Navalny को ये पुरसकार मिला है, यहां पर आप देख सकते हैं, यूरूपिये संसद इस पुरसकार को देती है, तो Option D हो जाएगा, करें, अगला प्रशन है कि, अक्टू की बार, प्रिंस बिलियम अर्थसौड पुरसकार दिया गया है, और ये मिला है एक भातिये, विद्दुत मोहन को, तो C हो जाएगा, करेंक, ये देख सकते हैं, विद्दुत मोहन को, इनका एक प्रोजेक्ट है, जिसका नाम है तकाचार, और उसी के लिए इनको ये पुरस मेन को मिला है, एक टो हैं, जिनका नाम है सिवनदार, स yiel कमपने के हैं, और दोसरी है, मलिका स्रीनिवसन, टैफी कमपनी के CMD है, तो यहाँ पर तो फिलहाल C हो जाएगा, लेकिन आपको नाम दोनों ध्या रखने हैं, कि सिवनदार, और टैफी कमपनी के CMD, मलिका अगला प्रश्न है कि अक्टूबर 2020 में किस भारतिय संगठन को राइट लिबली हुड अवार्ड से समानित किया गया है तो यह जो लिबली हुड अवार्ड है यह मिला है आपके लाइफ नाम के संस्था को किसको मिला लाइफ को मिला है तो फिलहाल D होगा करेक्ट यह आप ल अवा कई अन्य लोगों को भी यह पुरस्कार मिला है लेकिन आपको ध्यान रखना है कि हमारे यहां के लाइफ को मिला है D होगा करेक्ट अगला प्रश्न है कि अमेरिकी संसथ के द्वारा किस भारतिय को कॉंग्रेस के स्वर्ण पदक से सम्मानित किया जाने की घोशना हु जिनको यह पुरस्कार मिल लहा है इससे पहले नेलसल मंडिला और मदर टेरेसा को यह मिल चुका है तो यह हो जाएगा करेक्ट अगला प्रश्न है कि वर्थ से 2021 के लिए इंटरनेशनल बुकर प्राइज से किसको सम्मानित किया गया तो यह जो इंटरनेशनल बुकर प्राइज होता है वह किसी भासा में लिखी गई पुस्तक जो कि अंग्रेजी में अनुवादित हुई है यूके या आइरलाइन में प्रकासित हुई है उसको दिया जाता है तो इस पुस्तक का अनुवाद किया अन्ना मोस सुवा किसने और यहां पर इन दोनों को पुरस्क अगर हम टेमपल टेन पुरसकार के बात करते हैं तो यह जीता है जेन गुडाल ने क्या नाम है जेन गुडाल इनका नाम है तो ऑप्शन ए हो जाएगा करेक्ट यह देख सकते हैं कि जेन गुडाल ने आपके काफी सारा रजरच वगए राखिया था चिमपैजी के उपर तो इसलिए इनको यहाँ पर टेमपलिटन पुरस्कार से सम्मानित किया गया, option A हो जाएगा, correct, अगला प्रशन है, कि मई 2020 में जापान के द्वारा, किसको order of the rising sun पुरस्कार से सम्मानित किया गया, तो यह जो पुरस्कार है, यह मिला है स्यामला गणेश को, किसे मिला, स्यामला A हो जाएगा, correct, तो हमारे बेंगलोरू में एक जापानी भासा की यह सिचिका है, और इन्ही को बेंगलोर, जापान ने यह परस्कार दिया है, तो A हो जाएगा, correct, वैसे पिछले साल मिला था यह, ठंगजाम धबली सिंको, अगला प्रशन है, कि अप्रैल 2000 केस में, नेलसन फिलाल A हो जाएगा, यहाँ पर correct, यह देख सकते हैं, एक software engineer है, जो की एक बाद में उद्यमी बनी, इन्ही को यहाँ पर यह परस्कार दिया गया है, ध्यान रखेगा भारत की है, तो A हो जाएगा, correct, अगला प्रशन है, कि किस देश की एनिलैक्टन को, वर्थ 2021 के प्रिज प्रिजिकर पुरस्कार मिला है, ध्यान रखेगा, जो प्रिजिकर पुरस्कार होता है, इसको हम लोग वास्तुकला का नोबल पुरस्कार भी कहते हैं, और यह मिला है एनिलैक्टन और उनके हस्बैन जीन फिलिप वैसाल को, तो ध्यान रखेगे, C हो जाएगा, correct, अगला पुरस्कार है, यहां पर देखिए, पब्लिक सर्विस के लिए निव्यार्ग टाइम्स को, यह यूपी PCS में पूछा जा चुका है, वैसे, टोटल 22 स्रेणियों में यह पुरस्कार दिया जाता है, कोलंबिया विस्विद्याले के द्वारा, पहले भागते जिन्हों ने इ किसको पुरस्कृत किया गया, तो अगर हम लोग इंटरनेशनल रिपोर्टिंग की बात करें, तो यह मिला है भारतिय मूल की मेगा राज गुपालन को, किसको मिला मेगा राज गुपालन को मिला, अगर हम इनकी बात करते हैं, तो यहों ने आपके जो चीन में उईगर मुस पर उत्तल कि बात की बात हो तो ध्यार रखेंगे इससे हम लोग गरीन आसकर के नाम से जानते हैं और यह मिला है वाई नुकलूफोम को किसे मिला वाई नुकलूफोम को मिला तो भी होजएगा सकते हैं यह देख सकते हैं नागालेंड में एक चर्च की करमचारी हैं वाई मानित किया गया 200 खाद्य पुरसकार की बात करें तो ये मिला है हमारे सकुंतला हरक सिंग को क्या नाम है सकुंतला हरक सिंग को मिला है option यहाँ पर D हो जाएगा correct तो देख सकते हैं ये भी आपके भारतिय मूलकी हैं वैसे ये डन्मार्क देश की नागरिक हैं और इन्ही को यह पर मिला है 200 खाद्य पुरसकार अगर आपसे पूंचा जाए कि यह पुरसकार 2020 में किसको मिला था तो वह मिला था डांक्टर रतनलाल को दोनों नाम्याद किएगा फिरहाल दी होगा correct अगला प्रशन है कि दिसंबर 2021 में नेत्रित्यों प्रतिबद्धता 2021 के लिए जो संवत राष्ट महिला परसकार है ये किसने जीता है तो ये जो परसकार है इसको जीता है दिव्या हिंग्डे ने किसने जीता दिव्या हिंग्डे ने जीता है तो option फिलहाल ए होगा हमारा correct किसने जीता दिव्या हिंग्डे ने तो ध्यार केगा ये भी हमारी एक उद्यमी है यहां के किस power station को blue planet पुरसकार से सम्मानित किया गया तो यह जो blue planet पुरसकार है यह मिला है तीस्ता power station को जो कि तीस्ता नदी के उपर बना है तो D होगा correct यह देख सकते हैं कि NHPC का जो 510 MW का तीस्ता 5 power station है जो कि आपको सिक्किम में देखने को मिलेगा इसी को यहां पर पुर समझता पुरसकार है इससे किसको सम्मानित किया गया बहुत ही ज़्यादा महतपूर्ण है ध्यान रखिएगा यह जो पुरसकार है यह मारिया रेसा को मिला है किसको मिला है मारिया रेसा को यह पुरसकार मिला है और अगर हम लोग मारिया रेसा की बात करें तो यह फिलिफि को वो पुरस्कार मिला है यह आप नीचे कमेंड में बताएंगे तो फिलहाल सी हो जाएगा करेक्ट अगला प्रशन है कि वर्थ सथ 2020 में किसको मैन बुकर प्राइज से सम्मानित किया गया तो मैन बुकर प्राइज की बात करते हैं तो यह मिला है दच्छिन अफरीका के राइ जिसके लिए इनको यह पुरस्कार मिला है तो आप संसी हो जाएगा करेक्ट अगला प्रशन है कि दिसंबर 2000 केस में किसको सिप्रियन फोयस अवार्ड दिये जाने की घूशना की गई तो यह जो सिप्रियन फोयस अवार्ड है यह मिला है आपके निकल स्रिवास्तों को भात सायर एजुकेशन एसिया अवार्ड 2020 में डिजिटल इनोवेशन ऑफ दी एर का पुरस्कार जीता है तो यह पुरस्कार जीता ओपी जिंदल ग्लोबल युनिवरसिटी ने किसने जीता ओपी जिंदल ग्लोबल युनिवरसिटी ने तो आप्शन फिलहाल बी होगा यहाँ प आफ ओपन स्कूलिंग को किसे मिला नेशनल इंसिट्यूशन आफ ओपन स्कूलिंग को मिला है तो फिलहाल यह होगा यहां पर करेक्ट अगला प्रशन है कि सितंबर 2020 में किसको गोल्डन गोल कीपर अवार्ड से सम्मानित किया गया तो यह जो पुरसकार है यह बिल और अगला प्रशन है कि सितंबर 2020 में किस देश के फिरोज फैजा बीधर को चेंज मेकर आफ दी इयर पुरसकार मिला है तो यह पुरसकार हमारे पीम साहब को भी मिल चुका है ध्यान रखिएगा यह फिलहाल मिला है बांगला देश की फिरोज फैजा बीधर को आप्सन यहां पर दी हो जाएगा करेक्ट तो देख सकते हैं यह बांगला देश से हैं और इनही को यहां पर बिल एंड मिलिंडा गेट्स फाउंडिशन ने चेंज मेकर आफ दी इयर का पुरसकार दिया है तो दी होगा करेक्ट अगला प्रशन है कि सितंबर 2020 में किसको SDG Progress Award से समानित किय गया है यानि कि sustainable development goal के लिए award दिया गया है और यह मिला है हमारे सेख हसीना जुलफो वाली है यानि कि जो मांगला देश की PM है सेख हसीना साहिबा उनको यह पुरसकार दिया गया है option A हो जाएगा यहां पर करेक्ट अगला प्रशन है कि हाल ही में 73 में एनी पुरसकारों की गया है तो आपको बस यह बताना है कि यह television के छित्र में दिया जाता है तो कौन सा देश इस पुरसकार को देता है तो यह पुरसकार अमेरिका देता है option D हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि October 2020 में UNESCO का जो पहला अगला प्रशन है कि जुलाई 2020 में किसको Commonwealth Point of Light Awards से सम्मानित किया गया तो यह जो पुरसकार है यह मिला है स्यद उस्मान को किसे मिला स्यद उस्मान को मिला है तो option B होगा यहाँ पर correct तो यह एक देश सकते हैं स्यद उस्मान जो कि हमारे एक सामाजिक कार्य करता हैं बहुती सांदार काम करते हैं यानि कि जो भूखे लोग हैं उनको यह भोजन कराते हैं फ्री में और उसी के लिए इन्हें ये पुरस्कार मिला तो B हो जाएगा करण अगला प्रशन है कि जुलाई 2020 में किसको हमबोल्ट रिसर्च अवार्ड से सम्मानित किया गया तो ये जो हमबोल्ट रिसर्च अवार्ड है ये दिया गया है यहाँ पर कौसिक बसु को कौन है तो भारतिय मूल के एक अर्थसास्त्री है नाम इनका कौसिक बसु भारतिय मूल के भारत के ही है तो कौसिक बसु इनका नाम है ये आपके बिसुबैंग को गैरा में भी काम कर चुके हैं तो इन्हीं को ये पुरस्कार मिला है B हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि वर्ष्ट 2021 के लिए किसे प्रतेश्टित डायना अवार्ड से सम्मानित किया गया तो ये जो डायना अवार्ड है ये मिला है सनामित्तर को कैफ अली को और देवानसी रंजन को तीन लोगों को ये परस्कार मिला दिल्ली में लोगडाउन के दोरान बहुती अच्छा काम किया था तो option D हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि अगस्त 2020 केस में किसको C आर राओ सताबदी सुनपदक पुरस्कारों से सम्मानित किया गया तो ये जो सताबदी सुनपदक पुरस्कार है ये मिला है जगदीश भगवती और C रंग राजन को किसे मिला जगदीश भगवती और C रंग राजन को मिला है तो फिलहाल D यानि की option A और B हो जाएगा correct कौन है जगदीश भगवती तो कोलंबिया बेश्विद्याले की ये प्रोफेसर है और अगर हम लोग C रंग राजन की बात करें तो आपने इनका नाम जरूर सुना होगा ये हमारे RBI के पूर्व गवर्नर है तो अर्थसास के छित में ये उगदान के लिए इनको ये पुरस्कार दिया गया है D होगा correct अगला प्रशन है कि मई 2020 केस में Rudolph B. Sinder पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतिय कौन बने है तो ये जो पुरस्कार है इसको जीता है Dr. Nagishore Reddy ने किस ने जीता Dr. Nagishore Reddy ने जीता तो option B हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि April 2000 केस में Wild Innovator Award प्राप करने वाली पहली भारतिय महिला कौन बनी है तो इनका नाम है क्रीती करंथ क्या नाम है क्रीती करंथ इनका नाम है जो कि Wild Innovator Award प्राप करने वाली पहली भारतिय बनी है तो D हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि मई 2020 केस में किस बैग्यानी को वर्स 2020 के लिए अंतर राष्टिय E&I Award से सम्मानित किया गया तो ये जो प्रशकार है ये दिया गया है डाक्टर C&R Rao को केसे मिला डाक्टर C&R Rao को मिला तो option D हो जाएगा फिलहाल correct अगला प्रशन है कि मई 2020 केस में जो हमारे अमरत्य सेन साहब है इनको Princess of Asturias Award से सम्मानित किया गया तो आप बताईए अमरत्य सेन साहब को ये पुरसकार किस देश ने दिया है तो ये जो पुरसकार है इसको दिया इस्पेन ने किस ने दिया है इस्पेन ने दिया है तो B हो जाएगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि फरवरी 2020 में पुरसकार मिला है आप्सन B हो जाएगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि मई 2020 में 15 सेख जायद बुक पुरसकार जीतने वाली पहली भारतिय कौन बनी है तो क्या नाम है इनका इनका नाम है ताहरा कुत्बुद्दीन क्या नाम है ताहरा कुत्बुद्दीन इनका नाम है तो आप्सन हमारा D हो जाएगा correct तो देख सकते हैं यह सिकागो विश्विद्याले में प्रोफेसर है अरबी भासा की और इन्होंने एक पुस्तक लिखी Arabic Oration Art and Function जिसके लिए इनको यह पुरसकार मिला है तो D हो जाएगा correct अगला प्रश्ण है कि जून 2000 केस में Nature TTL Photographer of the Year का पुरसकार केस ने जीता तो यह हमारे कीरल राजी से आते हैं नाम इनका है Thomas Bajian तो यह पूँचा जा सकता है आप से क्योंकि यह बहुती महत्पूंट फोटो के लिए मिला है तो A हो जाएगा correct यह आप लोग देख सकते हैं कि इन्होंने एक औरंगुटान की फोटो खीची थी जो कि कुछ इस प्रकार से लटका हुआ तरपेंड से और इसी के लिए हमारे Thomas Bajian सहाब को यह पुरसकार मिला है A हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि मई 2021 केस में दस्वा वल्ड कोरियोगाफी अवार्ड 2020 येतने वाले पहले भारतिय जज कौन बने है तो इनका नाम है यहाँ पर सुरेश मुकंद क्या नाम है सुरेश मुकंद इनका नाम है तो option A हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि मई 2020 किस भारतिय मोल के वैग्यानिक को 2020 के मिलोनियम टेकनोलोजी पुरसकार से सम्मानित किया गया तो ये पुरसकार दिया गया संकर बाला सुबरामनियम को किसे मिला है संकल बारा सुबरामनियम को मिला तो ये हो जाएगा फिलहाल correct अगला प्रशन है कि जून 2020 किस को ACA प्रशान उत्पादक्ता चैंपियन पुरसकार से सम्मानित किया गया तो ये जो पुरसकार है ये मिला है हमारे अमूल कंपनी के जो अगला प्रशन है कि जून 2020 में किस को European Inventor Award 2021 से सम्मानित किया गया तो ये जो पुरसकार है ये मिला है आपके सुमिता मित्रा को किसे मिला सुमिता मित्रा को ये पुरसकार मिला तो option A होगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि वर्श 2020 में किस भारतिय गणतर्गे को प्रतेश ठेट माइकल वा सीला हेल्ड पुरसकार से सम्मानित किया गया तो ये जो माइकल और सीला हेल्ड पुरसकार है ये दिया गया है आपके निखिल स्रिवास्तो को किसे मिला निकल स्रिवास्तो ये वही निकल है जिनको ऊपर भी पुरस्कार दिया गया सिप्रियन वाला और इनको माइकल और सीला हेल्ड पुरस्कार भी दिया गया है तो आप्सन यहां पसी हो जाएगा फिलहाल करेक्ट अगला प्रश्न है कि हाल ही में किस भारती मुल्के बैक्ति को आबु धाबी के नागरिक प्रसकार से सम्मानित किया गया तो ध्यान रकिएगा ये जो प्रसकार है ये लूलू समोह के जो प्रमुक है यूसुप अली म.A इनको आबु धाबी के नागरिक प्रसकार से सम्मानित है चलिए एक प्रश्ण आपसे हैं आपको नीचे कमेंड में बताना है कि हमारे यहां के कौन से ऐसे भारतिये हैं जिनको गोल्डन बीजा मुला है तो वो आपके खिलाडी है उनका नाम इस साल यूपी केसे से पूचा भी गया था तो वो नाम आप लोग नीचे कमेंड में बताईएगा पहला प्रश्ण है कि दिसंबर 2021 किस भारतिये महिला खिलाडी ने 2021 पैरालंपिक स्पोर्ट सवाड में सबस्रेष्ट महिला पदारपन का सम्मान जीता है काफी महत्मोर प्रश्ण है और इनका नाम जरू ध्यान रखिएगा नाम इनका है आउनी लेखारा इनका नाम है आउनी लेखारा इनका नाम है आउप्सन यहाँ पर भी हो जाएगा करग तो ध्यान प्रश्न है कि हाल ही में किसने BBC Sports Personality of the Year 2021 का पुरस्कार जीता है तो ये जो पुरस्कार है इसको जीता है एमा रादू कानू ने कौन है ये तो आपको ध्यान रखना है कि United Kingdom की ये टेनिस की खिलाडी है और इस साल जो US Open Tennis स्टूरामेंट हुआ है उसके महिला एकल का खिताब भी जीता है एमा रादू कानू ने तो ध्यान रखिएगा अगला प्रशन है कि वर्षय 2021 में किसको बैलन डी और पुरस्कार से सम्मानित किया गया बहुत ये जादा महत्पोर प्रशन है तो ध्यान रखिएगा साथवी बार इस पुरस्कार को जीत लिया है नाम इनका है Lionel Messi क्या नाम है लियोनल मेसी इनका नाम है तो option हमारा भी होजगा फिलहाल के लिए correct यह देख सकते हैं लियोनल मेसी जो कि अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाडी है इन्हों ने पिछले साल कुल मिला करके 41 गोल किये थे और इसी लिए इनको सातवी बार बैलन डियो और पुरस प्रशन है क्योंकि यह जो पुरसकार है हमारे देश की अंजू बॉबी जॉर्ज को मिला है किसे मिला अंजू बॉबी जॉर्ज को मिला जो कि हमारे देश की पूर्व एथलेटिक्स की खिलाडी रह चुकी है तो option A हो जागा यहां पर correct यह देख सकते हैं अंजू बॉबी एथलेटिक्स के द्वारा यहां पर पुरसकृत किया गया है अगला प्रशन है कि दिसंबर 2020 में टाइम्स पत्रिका के द्वारा किस खिलाडी को एथलीट ऑफ दी इयर चुना गया तो अगर हम लोग एथलीट ऑफ दी इयर की बात करें तो यह चुना गया है सिमोना बाइल इसको क्या नाम है सिमोना बाइल सिन का नाम है तो ऑप्शन फिलाल सी हो जाएगा करेक्ट अचा कौन है यह तो आपको ध्यान रखना है कि अमेरिका की यह जिमनास्टिक की खिलाडी है यहां पर आप लोग इनको देख सकते हैं यह आपकी चार बार ओलम्पिक में गोल्ड म खिलाडी को ICC Hall of Fame में सामिल नहीं किया गया ध्यान रखियेगा टोटल इस साल तीन खिलाडियों को सामिल किया गया है एक खिलाडी है जिनको सामिल नहीं किया गया है तो ऑप्शन हमारा यहां पर A हो जाएगा करेक्ट यानि कि सान पूलाक महेला जैवर्धनी और जैनेट जो की हैं इंग्लेंड से तो ऑप्शन A हो जाएगा करेक्ट अगला प्रशन है कि अक्टूबर 2020 में होकी इंडिया के द्वारा जो स्टार्स अवार्ड 2021 से कीस दिया गया इसमें बेस्ट पुरुस खिलाडी का अवार्ड किसे मिला है तो यह जो पुरसकार है यह दिया गया हरमन प्रीत सिंग को किसे मिला हरमन प्रीत सिंग को यह पुरसकार मिला है तो ऑप्शन D हो जाएगा करेक्ट यह देख सकते हैं हरमन प्रीत सिंग हमारे इंडियन होकी के खिलाडी है और यह डिपेंडर के भूमिका निवाते हैं तो इनको यहाँ पर इस साल बेस्ट जिला खिलाडि आपधी बीयर का वार्ट किसे दिया गया तो ये जो पुरसकार है ये मिला है आपकी गुर्जीत कार को किसे मिला है गुरुजी के बात करें तो पीयार्ट स्रेजिए पुरसों में और सबीता पुनियां आपके रही हैं महिलाओं में। कोच आफ दी एर की बात करें तो ग्राहम रीड आपके पुर्सों में और स्वेड मरेजने रही है महिलाओं में तो सारे नाम याद दखिएगा आपसन फिलहाल ए हो जाएगा करक्त अगला प्रशन है कि All India Football Federation के द्वारां 2020 के लिए किस महिला खिलाडी को Footballer of the Year नामित किया गय यह देख सकते हैं बाला देवी तीसरी बार Footballer of the Year चुनी गई है और यह हमारे बिदेशी Football Club की तरब से खेलने वाली भी पहली महिला खिलाडी है तो आपसन C हो जाएगा करक्त अगला प्रशन है कि All India Football Federation द्वारां किस खिलाडी को वर्च 2021 के लिए पुरुस प्लेयर of the Year कि संदेश जिंगन को किसे मिला है संदेश जिंगन को यह पुरुसकार मिला तो आपसन फिलहाल के लिए भी हो जाएगा करेक्त यह देख सकते हैं संदेश जिंगन है जिनको यहाँ पर पुरुस प्लेयर of the Year का पुरुसकार मिला है अगला प्रशन है कि वर्च 2021 में किस खिल अगला प्रशन है कि मार्च 2021 में किस खिलाडी को BBC के द्वारा Indian Sports Women of the Year के पुरुसकार तो यह जो पुरुसकार है इस साल मिला है कोनिरू हमपी को यहाँ पर BBC के द्वारा इंडियन स्पोर्ट्स वीमेन आप दी एर का पुरस्कार मिला वहीं पर जो हमारे देश की सूटर है मनुभाकर इनको इमर्जिंग प्लेयर आप दी एर का पुरस्कार मिला और अंजू बॉबिज जोर्ज को लाइफ टाइम अचीब्मेंट का पुरस्कार मिला है तो तीनों नाम आपको ध्यान रखने हैं और ये पुरस्कार दिये गए हैं BBC के द्वारा अगला प्रश्न है कि अपरैल 2020 में किस एथलेटिक खिलाडी को 36 गढ़ बीरनी पुरस्कार से सम्मानित किया गया तो ये जो पुरस्कार है ये मिला है उडीसा की दूती चंद को क्या नाम है इनका दूती चंद नाम है तो आप्सन फिलहाल ए हो जागा करेक्ट ये देख सकते हैं दूती चंद है जिनको यहाँ पर पुरस्कार किया गया अगला प्रश्न है कि वर्श दोहजार एक्केस के लॉर्यास वर्ड स्पोर्ट्स अवाड में स्पोर्ट्स मैन आफ दी एर का पुरस्कार किसने जीता बहुत ही जादा महत्पूर्ण है ध्यान रखेगा ये जो पुरस्कार है वो रफाइल नडाल को मिला है 2021 के लिए फिलहाल अगर आपसे 2020 का पूश लिया जाता है तो वो मिला है लियोनल मेसी और लुईस हमिल्टन को तो इनों के बारे में ध्यान रखेगा आपसन फिलहाल 2021 के लिए सी हो जाएगा हमारा करक अगला प्रशन है कि वर्च 2021 के लॉर्यास वर्ड स्पोर्ट सवार्ड में इस स्पोर्ट वीमेन ओफ दी एर का पुरसकार किसने जीता तो महिलाओं के स्रेणी में ये पुरसकार मिला है जापान की नाओमी ओसाका को किसे मिला जापान की नवमी ओसाका को मिला है तो option फिलहाल A हो जाएगा correct ध्यान आपको क्या रखना है तो आपको ध्यान ये भी रखना है कि 2020 के लिए यह जो पुरसकार था वो मिना था Simona Biles को और 2020 के लिए ये पुरसकार मिला है नवमी ओसाका को अगला प्राशन है कि वर्ष 2020 के लोरियास वर्ड स्पोर्स अवाड में Lifetime Achievement पुरसकार केशने जीता तो ये जो Lifetime Achievement पुरसकार है इसको जीता है बिली जीन किंग ने केशने जीता बिली जीन किंग ने जीता है तो फिलहाल के लिए Option D हो जाएगा Correct अगला प्रश्ण है कि नौमबर 2021 में BWF ने किसे lifetime achievement पुरसकार से सम्मानित किया ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्पूर्ण है क्योंकि ये पुरसकार हमारे दीपिका पादुकूर्ण के पापा को मिला है जिनका नाम है प्रकास पादुकूर्ण तो ध्यान रखेगा option फिलहाल के लिए C हो जाएगा यहाँ पर करेग अगला प्रश्ण है कि प्रतेक वर्स जो खेल रतन पुरसकार है ये कितने वर्सों के प्रदर्शन के आधार पर दिया जाता है तो ऐसा प्रश्ण कई बार पर इच्छों में आज चुका है ध्यान रखेगा जो आपका मेजर ध्यान चंद खेल रतन पुरसकार है ये टोटल चार वर्सों के परफॉर्मेंस पर दिया जाता है तो option फिलहाल ए हो जाएगा यहाँ पर करेग अगला प्रश्ण है कि खेल रत 20,000,000 तो C हो जाएगा फिलहाल करेक्ट और आपको यह भी ध्यान रखना है कि जो हमारा मेजर ध्यान चंद खेल रतन अवार्ड है 1991-92 में शुरू हुआ था बिस सुनातन अनंद इसके पहले प्राप्ट करता है अगला प्रश्ण है कि वर्षी 2021 में कुल कितने खिलाडियों को खेल रतन पुरस्कार से सम्वानित किया गया तो यह जो पुरस्कार है टोटल मिला है 12 लोगों को कितने लोगों को मिला 12 लोगों को तो option B हो जागा फिलहाल correct अगला प्रश्ण है कि वर्स 2020 में लवलीना बोर्गोहेन को खेल रतन से सम्मानित किया गया है तो बताइए ये हमारे कौन से खेल से सम्मानित है लवलीना बोर्गोहेन की बात करें तो ये हमारे boxing की खिलाडी है और आपको ध्यान रखना ह कि इस साल जो टोक्यो ओलंपिक हुआ है इसमें इन्होंने ब्रॉंज मेडल जीता था तो option B हो जागा यहां पर correct ये देख सकते हैं कि एक तो हमारे नीरत चोपड़ा सहब हैं जिन्होंने गोल्ड मेडल जीता इनको खेल रतन मिला है उसके अलावा अगर हम बात करें रवी क कि पैरा खिलाडी आउनी लेखारा को खेल रतन पुरसकार से सम्मानित किया गया बताइए ये कौन से खेल से सम्मानित है तो आउनी लेखारा की बात करें इस साल टोक्यो पैर अलंपिक में इन्होंने आपके ना केवल एक गोल्ड मेडल जीता बलकि हमको एक ब्रॉंज मेडल भी जिताया है तो ध्यान रखिएगा ये आपके सूटिंग की खिलाडी है और अप्सन यहां पर D हो जाएगा अगला प्रशन है कि पैरा खिलाडी सुमित अंटिल को खेल रतन पुरसकार से सम्मानित किया गया बताइए ये किस खेल से सम्मानित है तो सुमित अंटिल की बात करें तो ये हमारे भाला फेक के खिलाडी है किसके है जैवलिन थो के हैं और इन्हों ने भी गोल्ड मेडल जीता है पैरा अलंपिक में जिसके लिए इनको खेल रतन पुरसकार दिया गया तो ये देख सकते हैं पी आर्स रिजेस हमारे जो होकी टीम के बिकट कीपर ह इनको भी मिला है अवनी लिकारा को मिला पैरा सोटिंग के लिए और सुमित अंडिल को मिला है भाला फेक के लिए अगला प्रशन है कि 2020 में खेल रतन पुरसकार विजेता प्रमोत भगत किस खेल से सम्मंदित है तो प्रमोत भगत के अगर हम लोग बात करते हैं तो ये हमार पैरा बैटमेंटन के खिलाडी हैं, किसके हैं, पैरा बैटमेंटन के हैं, और इस साल पैरा लंपिक में इन्होंने भी आपके जीता है, गुल्ड मिडल, इन्होंने भी जीता है, अगला प्रश्ण है कि 2020 में, खेल रत्न पुरसकार बिजेता, कृष्णा नागर हमारे कौन से खेल से सम्मंदित हैं, तो कृष्णा नागर की बात करें, ये भी हमारे बैटमेंटन के ही खिलाडी हैं, किसके हैं, बैटमेंटन के हैं, तो सी हो जागा फिलहाल के लिए करें, अगला प्रश्ण है कि 2021 में, खेल रत्न पुरसकार बिजेता, मनीश नर्वाल कौन से खेल से स बात करें, तो ये हमारे सम्मंदित हैं सूटिंग से, किसके खिलाडी हैं, सूटिंग के हैं, और इन्हों ने भी इस साल गोल्ड मिलर जीता है, तो देख सकते हैं, प्रमोध भगत, स्वन्ड पदक जीता, पैरा बैटमेंटन के खिलाडी हैं, उसके बाद में हमारे मनीश अगला प्रशन है, कि खेल रतन परसकार जीतने वाले पहले फुटबॉल खिलाडी की बात करें, तो ये भारते फुटबॉल टीम के इस समय कप्तान है, नाम इनका है सुनीर छेतरी, तो जरूर ध्यान रखिएगा, आप्सन यहां पर सी हो जाएगा, करक, अगला प्रशन है कि खेल रतन परसकार जीतने वाली पहली महिला कर्केटर कौन बनी है, तो इनका नाम भी बहुत ही महत्पूर्ण है, नाम इनका है मिताली राज, क्या नाम है मिताली राज नाम है, तो आप्सन फिलहाल के लिए D हो जाएगा, करेक्ट, तो ये नाम भी याद किएगा, मिताल जो की पहले फुटबॉलर बने है और मनप्रीस सिंग जो की हमारे होके टीम के कप्तान है इनको भी इस साल दिया गया है खेल रत्र पुरसकार अगला प्रशन है कि खेल के छेत्र में जो आपका अर्जुन पुरसकार दिया जाता है इसकी अस्थापना कब होई थी तो कितने खिलाडियों को अर्जुन पुरसकार से सम्मानित किया गया तो अगर हम 2020 की बात करें टोटल यहां पर 35 खिलाडियों को मिला है ओप्सन फिलहाल के लिए C हो जाएगा करग अगला प्रशन है कि अर्जुन पुरसकार बिजीता खिलाडी को कितने रुपए की रासी दी 35 खिलाडियों को मिला है और 15 रुपए यहां पर नगत रासी दे जाती है अगला प्रशन है कि 2021 केस में अर्जुन पुरसकार प्राप्त करने वाले एक मात्र किर्केटर कौन है तो अगर हम लोग किर्केटर की बात करें तो नाम इनका है सिखर धवन क्या नाम है सिखर धवन नाम इनका है सिखर भवानी देवी हाला कि यह कोई पदक नहीं जीत पाई इस साल लेकिन यह आपकी फिंसिंग में पार्सपेट करने वाले पहली महिला भी है तो आप्शन बी हो जाएगा यहां पर करक अगला प्रशन है कि वर्शों 2021 में अर्जुन पुरसकार बजियेता अंकिता रहना किस खेल से सम्मंधित है तो अंकिता रहना के अगर हम बात करते हैं यह हमारे टेनिस की खिलाडी है किसकी है टेनिस की तो आप्शन ए हो जाएगा करण यह ध्यान रकियेगा जैसे कि यहां पर आपको सारे नाम दिख रहे होंगे जैसे कि अर्पिंदर सिंग ह गए सिमरंजीत कौर हैं सिकरधवन हैं भवानी देवी मोनिका बंदना कटारिया संदीप नर्वाल हिमानी उत्तम परव अवसेक वर्मा अंकिता रहना इन सभी को मिला है अर्जुन पुरसकार अगला प्रशन है कि वर्ष दोजार केस में कुल कितने हौकी खिलाडियों को अर् यानि कि 35 में से टोटल 18 खिलाड इस बार ऐसे रहें जिनको यहां पर दिया गया है अर्जुन पुरसकार तो ऑप्सन सी हो जाएगा करेक्ट नाम एक बार यहां पर आप लोग फिर से देख सकते हैं दीपक पुनिया रिसलिंग वाले हो गए दिल प्रीज सिंग हर्मन प्री प्रीप सिंग समसेर सिंग ललित कुमारा उपध्याय वरण कुमार सिम्रजी सिंग यह सारे हैं होकी के खिलाड़ी इसके लावा योगेस कथूनिया जिन्हों ने परालंपिक में आपके सिल्वर मेडल जीता है डिसकस्थ्रो में निसात कुमार जो की हाई जम पर है इन्हों पुरसकार दिया गया है वो एक किस खेल से सम्मंदित है तो सुवास इतिराज की बात करें यह हमारे पैरा बैटमेंटन के खिलाड़ी है तो ऑपसल सी हो जाएगा करेक्ट अगला प्रशने की वर्षद 2020 में अर्जुन पुरसकार बजीता भाविना पटेल किस खेल से सम्मं किस वर्ष हुआ था तो दुरोना चारे पुरसकारों की बात करें यह सुरू हुआ था 1985 में कब सुरू हुआ 1985 में हुआ और ऑपसल सी हो जाएगा करेक्ट अगला प्रशन है कि लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए दिया जाने वाला दुरोना चारे पुरसकार के अंतरग देख सकते हैं कि दुरोना चारे पुरसकार 1985 में शुरू हुआ था मुख्य रूप से यह जो पुरसकार है यह हमारे देश के जो खेल के कोच है उनको दिया जाता है दो कैटेगरी इसमें होती है एक तो है आजिवन उपलब्धी पुरसकार जिसमें 15 लाग रुपे मिलते है और एक होता है रेगुलर कैटेगरी में जिसमें यहाँ पर 10 लाग रुपे दिये जाते हैं अगला प्रशन है कि वर्शे 2021 में दुरोना चार अवार्ड विजीता सरकार तलवार किस खेल से सम्मन देत है तो सरकार तलवार की बात करें यह हमारे क्रिकेट के कोच थे किसके क् आपस्टन डी हो जाएगा करेक्ट यह देख सकते हैं कि लाइफ टाइम अचीवमेंट की किटेगरी में टोटल यहाँ पर 5 लोगों को पुरसकार मिला है टीपी ओ सोफ है एथलेटिक्स के सरकार तलवार है क्रिकेट के सरपाल सिंग है होकी के आसन कुमार है कवडडी के और होकी के कोच रहे हैं किसके होकी के आपसन यहाँ पर यह हो जाएगा करेक्ट तो देख सकते हैं रेगुलर केटेगरी में भी 5 लोगों को पुरसकार मिला है राधा कृष्ण नायर पैरा अथलेटिक्स संध्या गुरूंग बॉक्सिंग की कोच है प्रीतम सिवाच होकी के है जै प्रकाश लोटियाल पैरा सूटिंग के है और सुबरा मनिम रमन यह हमारे टेबल टिनिस के खिलाडी है अगला प्रशन है कि ध्यान चन्द अवार्ड फॉर लाइप टाइम अचीव्मेंट इन स्पोर्स एंड गेम्स की सुरुआत किस वर्स होई थी तो यह सारे प्रश प्रशन है कि वर्स 2021 के लिए ध्यान चन्द लाइफ टाइम अचीव्मेंट पुरसकार बजीता अवजीत कुंते किस खेल से सम्मंधित है तो अवजीत कुंते की बात करें यह हमारे चेस के खिलाडी है ऑप्सन डी हो जाएगा करेक्ट तो यह पुरसकार आप लोग देख सक किया गया तो ध्यानक किएगा जो हमारा चंडी गड़ विस्विद्याले है पंजाब में ठीक है पंजाब में है यह चंडी गड़ विस्विद्याले इसको यह पुरसकार मिला है तो ऑप्सन डी हो जाएगा करेक्ट तो चाहें आप पंजाब विस्विद्याले कहिए या च प्रश्ण है कि किस महारत्न कंपनी को राष्टिय खेल प्रोस्ताहन पुरस्कार 2021 दिया जाएगा तो यह जो पुरस्कार है यह मिला है हमारे साल जो राष्टे खेल पुरस्कार है यह कुल कितनी स्रेणियों में दिये जाते हैं तो ध्यान रखिएगा टोटल इसकी 6 कटेगरी है जिसमें यह पुरस्कार दिये जाते हैं ऑप्सन हमारा डी होगा करेक्ट तो मेजर ध्यान चंद हो गया सबसे बड़ा अरजुन पुरस्क पुरस्कार राष्टे खेल पुरसाहन पुरस्कार और है मौलाना अबुलकलाम अजाट ट्रॉफी अगला पुरस्कार जो की पिछले साल जन्वरी में दिया गया था कि ग्लोबल सौकर अवार्ड के अंतरगत किस खिलाड़ी को प्लेयर ऑफ दी इयर के पुरस्कार से सम्मा था आखरी प्रशने की वर्च दो हजार बीस के लिए किस खिलाड़ी को गोल्डन फूट अवार्ड से सम्मानित किया गया तो यह जो पुरस्कार है यह मिला है पुर्तगाल के क्रिष्टियान और रोनाल्डो को आपसर यहां पर यह हो जाएगा करेक्ट तो ध्यान अखिए थे उन सारे पुरस्कारों को कवर कर लिया है इसके बाद में जो अगले दो वीडियो होंगे उसमें हम लोग हमारे भारत में जो पुरस्कार दिये गए हैं उनको कवर करेंगे और अंतराश्टिय अस्तर पर जो पुरस्कार दिये गए हैं उन सभी के बारे में डिसकस तो वीडियो को समझ देने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद जै हिंद जै भारत और सबसे जरूरी पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत पहला प्रशने बहुत ही ज़्यादा महत्पून कि अक्टूबर 2020 केस में अगर हम लोग आसकर पुरसकारों की बात करते हैं तो हमने अपनी देश की तरफ से यहाँ पर कुझांगल नाम की मूवी को भेजा था हाला कि अब यह आसकर से बाहर हो चुकी है लेकिन आपकी परिच्छा के लिए प्रशन तयार हो चुका है तो आप्सन फिलहाल भी हो जाएगा करेक्ट तो ध्यान रखेगा यह आपके तमिल भासा के फिल्म है और इस साल यानि की 2022 में जो 94 में आसकर पुरसकार होंगे उसमें भारत की तरफ से इसको भीजा गया था जिसके निरदेशक है बिनोत राज पियस तो आप इस मूवी के बारे में ध्यान रखेगा और आपके लिए यहां पर प्रशन है आप बताईएगा कि जो 93 वा आसकर पुरसकार था उसमें कौन सी मूवी को हमारे देश की तरफ से भेजा गया था अगला प्रशन है कि भारत में आयोजित रूसी फिल्म महस्तों के अमबेश्डर कौन होंगे तो नाम इनका इम्तियाज अली है काफी महत्पूर्ण प्रशन है ध्यानत कियेगा जो रूसी फिल्म महस्तों हुआ था हमारे यहां पर उसमें ब्रान काउन से मल्यालम भासा की मूबी है और इसको यहां पर सुईदिस इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में इंटरनेशनल फीचर फिल्म अवार्ड से समानित किया गया तो आप्शन ए हो जाएगा करें अगला प्रशन है कि इंडियन फिल्म फेस्टिवल आफ मेलबर्न में हम आपके साउथ सिनेमा के एक्टर है सूरिया उनकी ये मूवी है और इसी को यहां पर सर्वस्रेश्ट फीचर फिल्म का अवार्ड मिला है तो ए हो जाएगा करेंट तो सारी चीजें ध्यान रखेगा ए हो जाएगा करेंट अगला प्रशन है कि सितंबर 2020 में जो पहला हिमालाई फिल्म होसो है इसका आयोजन किस राजिया यूटी में किया गया तो ये जो आयोजन है ये हुआ था लद्दाक में कहां पर हुआ लद्दाक में हुआ तो आप्शन फिलहार के लिए भी हो जाएगा करेक अगला प्रशन है कि 74 में कांस फिल्म फेस्टिवल में किसने सर्वस्रेष्ट डाकुमेंटरी के लिए गोल्डन आई पुरसकार जीता अलड़ी परिच्छा में ये पूछा गया प्रशन है ध्यान केगा इनका नाम है पायल कपाडिया क्या नाम है पायल कपाडिया इनका नाम है तो आप्शन डी हो जाएगा करेक ये देख सकते हैं पायल कपाडिया इनका नाम है इन्होंने एक डाकुमेंटरी बनाई थी जिस इस ने सरभस्रेश्ट अभनेत्रि का पुरस्कार जीता है तो यहाँ पर जता है। जी था अनुपम खेर सहाब ने किसको मिला अनुपम खेर सहाब को यह पुरस्कार मिला है तो option B हो जाएगा correct movie गौन से थी यहाँ पर तो ध्यार किगा happy Monday आपके सर्वस्रेश्ट movie रही है और इसी movie में काम करने के लिए यहाँ पर अनुपम खेर को पुरस्कार मिला है तो B होगा correct अगला प्रश्ण है कि इस साल जो हमारा international film festival of India हुआ 52 एडिसन इसमे personality of the year से किसको सम्मानित किया गया तो यह पुरस्कार मिला है अभिनेत्री हिमा मालनी को और प्रसून जोसी को तो यहाँ पर फिलहाल B हो जाएगा correct अगला प्रश्ण है कि जो हमारा 52 IFFI हुआ है इसमें film shooting के लिए सबसे अनुकूल राजिका पुरस्कार किसे दिया गया तो यह जो पुरस्कार है यह मिला है उत्तर प्रदेश को किसे मिला उत्तर प्रदेश को मिला तो C हो जाएगा correct अगला प्रश्ण है कि 52 IFFI में सर्बस्रेश्ट अबनीता के लिए जो सिल्वर पिका पुरस्कार है इससे किसको सम्मानित किया गया तो यह जो सिल्वर पिका पुरस्कार है यह दिया गया है जितेंद्र भीकु लाल को किसे मिला हमारे देश के जितेंद्र भीकु लाल को मिला है तो D हो जाएगा correct यह देख सकते हैं जितेंद्र भीकु लाल को गोदावरी नाम के फिल्म में इनके अभने के लिए सिल्वर प किसे मिला एंजेला मोलीना को मिला है तो एह हो जाएगा करेक्ट ध्यान रखिएगा कि आपकी कारलोट नाम की मूवी है जो कि इस्पेन देश की है तो इसी के लिए एंजेला मोलीना को यहां पर सर्वस्रेश्ट अमनित्री का पुरस्कार मिला है तो एह हो जाएगा करेक्ट अगला प्रश्ण है कि 52. IFFI में सर्वस्रेश्ट फिल्म के लिए किस देश की रिंग वांडरिंग फिल्म को गोल्डन पिकाक वार्ट दिया गया, तो ये ज़्यादा महत्पूर्ण है, ध्यान केगा जो रिंग वांडरिंग नाम की मूवी है, ये आपके जापान देश की है, उप्सन यहाँ पर C हो जाएगा, तो देख सकते हैं, जापान की रिंग वांडरिंग मूवी को यहाँ पर गोल्डन पिकाक वार्ट दिया गया है, इसके निदेशक है मसा काजू काने के, और आपको ध्यान रखना है कि सर्वस्रेश्ट निदेशक का जो पुरस्कार है, या वाकलाव कदर नका को दिया गया, तो ऑप्सन C हो जाएगा, अगला प्रश्ण है कि बावनमे आई एफ एफ आई में जो आई एफ सीटी यूनेसको गांधी पुरस्कार है, इससे किसको सम्माने किया गया, तो ये पुरस्कार मिला है, लिंगुई दा सैक्रिट बांड, क्य तो बेस्ट फीचर फिल्म का पुरस्कार है, ये किस फिल्म को दिया गया है, तो बेस्ट फीचर फिल्म का पुरस्कार है, ये मराकर मुवी को मिला है, तो ऑप्सन B हो जागा यहाँ पर करेक्ट, तो देख सकते हैं, मराकर लायन आप दी अरिवियंसी मुवी का नाम है, नि एक तो मिला है मनोज बाजपेई सहाब को भोसले मोवी के लिए और धनुस को मिला है असुरन मोवी के लिए तो यहाँ पर A और C आपके हो जाएंगे दोनों करेक्ट तो देख सकते हैं यह धनुस हैं और यह है मनोज बाजपेई अगला प्रश्ण है कि सरस्टमे फिल्म पुरस्कारों में जो बेश्ट अबने त्री का पुरस्कार है यह किसको दिया गया है तो बेश्ट अबने त्री के अगर हम लोग बात करते हैं तो यह मिला है कंगना रनौत को देखें फिल्म पुरस्कार का मतलब है हम लोग राष्ट स्टेज अभिनित्ति का पुरस्कार मिला है कंगना रन आउत को अग्ला हमारा प्रेशण है कि सर 20 में राश्च्jung का पुरस्कार है यह किसे दिया गया तो यह पुरस्कार मिला है सरजय पूरण सिंध चौहान मूवी इन होने बनाए थी जिसका नाम 72 हुरे है और उसी मूवी के लिए इनको बेस्ट निर्देशक का पुरसकार दिया गया तो option C हो जाएगा यहाँ पर correct अगला प्रशन है कि 67 फिल्म पुरसकारों में बेस्ट मेल प्लेवैक सिंगर का पुरसकार किसे दिया गया ऐसे प्रशन आपके गुरूप D में जादा आते हैं तो ध्यान केगा जब हम लोग राश्टिय फिल्म पुरसकारों की बात करते हैं तो यह पुरसकार मिला है बी फ्र पुरसकारों में बेस्ट फीमेल प्लेवेक सिंगर का पुरसकार किसे मिला है तो ये मिला है मराथी भासा की गाई का नाम इनका है साउनी रविंद्र नाम है तो आप्सन डी हो जाएगा यहां पर करेक्ट तो देख सकते हैं बार्डो नाम का एक गीत इन्होंने गाया था है छिछोरे नाम की मूवी को आप सभी को पता होगा कि सुसान्त सिंग राजपूत की ये मूवी थी छिछोरे जिसको यहां पर बेस्ट हिंदी पीचर फिल्म का पुरसकार दिया गया ओप्सन ए हो जाएगा यहां पर करेक्ट अगला प्रशन है कि वर्स 2019 के लिए जो दाद कि दो हजार उननीस के लिए जो पुरसकार मिला है वो आपके रजनीकान साहब को मिला उसके पहले अमिता बच्चन को मिला था और उसके पहले मिला था यह बिनोत खन्ना को तो आपको नाम तीनों ध्यान रखने हैं भी हो जाएगा करेक्ट अगला प्रशन है कि जो इस साल छाँ छटवा फिल्म फियर पुरसकार दिया गया इसमें बेस्ट फिल्म का पुरसकार किसे मिला है तो अब हम लोग फिल्म फियर की बात कर रहे हैं जहां पर आप लोग पुरसकार को खरीद सकते हैं तो यहां पर बेस्ट फिल्म का पुरसकार मिला है थपड को किसे मिला थ बेस्ट निर्देशक का पुरसकार किसे दिया गया तो बेस्ट निर्देशक की बात करें ये पुरसकार मिला है ओम राउत को किसे मिला ओम राउत को मिला तानहा जी नाम की मूवी के लिए तानहा जी दा अंसंग वैरियर नाम की मूवी के लिए बेस्ट डिरेक्टर का जो तो देख सकते हैं ये इर्फान खान साब हैं अंग्रेजी मीडियम नाम की मूवी के लिए इनको बेस्ट अबनीता का पुरस्कार दिया गया अगला प्रश्न है कि 46 फिल्म फेर पुरस्कारों में बेस्ट अबनीत्री का जो पुरस्कार है ये किसको दिया गया तो ये मिला है तापसी पन्नु को किसे मिला तापसी पन्नु को थपड नाम की जो मूवी रही है उसमें इन्हों ने जो अबने किया था उसी के लिए इनको यहां पर बेस्ट अबनीत्री का पुरस्कार दिया गया तो ऑप्सन डी हो जाएगा अगला प्रश्न है कि 46 फिल्म फेर पुरस्क पृष्कार था वो आपके गु Ζवती में हुआ था तो इसलिए इसके बारे में ध्यार रखिए गांति बाकी सारे आपके जो फिल्म फेर पुरस्कार है वह मुंबई में होते हैं तो औप्सन C हो जाएगा यहां पर करे allora कि broadly, चाट्वे फिल्म फेर पुरसकारों में male category में best playback singer का बुरसकार है ये किसको दिया गया तो ये मिला है रागोच चैतन्य को इन्होंने एक गाणा गाया था एक टुकड़ा धोप क्या था गाने का नाम एक टुकड़ा धोप गाने का नाम था थपड मोवी का ये गाना है जिसके लिए इनको best male playback singer का पुरसकार मिला तो D हो जाएगा फिलहाल correct अगला प्रश्ण है छाठ छटमे फिल्म फेर पुरसकारों में female category में best playback singer का पुरसकार किसे दिया गया तो ये जो पुरसकार है वो आपके मिला है यहाँ पर अनीज score को किसको मिला अनीज score को यहाँ पर यह पुरसकार दिया गया है तो option D हो जाएगा correct इन्होंने जो गाना गया था वह आपके मलंग movie का था और ये उस movie का title सांग था तो ध्यान रखेंगे 80 score को यह मिला है तो D हो जाएगा correct अगला प्रशन है कि जो आपके 66 फिल्म फेर पुरसकारों का बितरण किया गया इसमें lifetime achievement पुरसकार से किसको सम्मानित किया गया है तो यह पुरसकार मिला है अभिनेता इर्फान खान को किसे मिला इर्फान खान को मिला तो option फिलहाल के लिए B हो जाएगा correct अब हम लोग बात करेंगे आसकर पुरसकारों से जुड़े हुए जो प्रशन है हर साल आसकर पुरसकारों का जो आयोजन है ये किस सहर में किया जाता है बताईए तो अगर हम आसकर पुरसकारों की बात करें तो इसका आयोजन हर साल लॉस एंजल्स याने की अमेरिका में हो अगला प्रश्ण है कि 93 में आसकर पुरसकारों में बेस्ट पिक्चर का जो अवाड है ये किस फिल्म को दिया गया तो बेस्ट मुवी का जो पुरसकार है ये दिया गया है नुमाद लेंड को क्या नाम है नुमाद लेंड इसका नाम है तो option B हो जाएगा correct तो चाइना की एक director है क्लो जाओ जिनके द्वारा इसे डारेक्ट किया गया है और ये मिला है आपके किसको नुमाद लेंड नाम की मुवी को अगला प्रश्ण है कि 93 में आसकर पुरसकारों में बेस्ट निर्देशक का जो पुरसकार है ये किसको दिया गया तो ये भी आपके स्लोए जाओ को मिला है ये जो चाइना वाली नुमाद लेंड की है उसी के लिए इनको बेस्ट निर्देशक का पुरसकार मिला तो यहाँ पर ये हो जाएगा करेग्ट अगला प्रश्ण है कि 93 में आसकर पुरसकारों में जो बेस्ट अभनीता का पुरसकार है ये किसे मिला है तो बेस्ट सबसे अधिक उम्र के अभनीता बने हैं जिनको इस कटेगरी में यहां पर सर्वस्रेश्ट अभनीता का पुरस्कार मिला है तो ध्यान केगा D हो जाएगा फिलहाल करेक्ट अगला प्रश्ण है कि 93 आशकर पुरस्कारों में बेश्ट अभनीती का पुरस्कार है यह किसे दिया गया तो यह पुरस्कार मिला है Francis Mac Dorman को किसे मिला है Francis Mac Dorman को मिला है option फिलहाल के लिए B हो जाएगा correct तो ध्यान रखेंगे इसके बारे में अगला प्रश्ण है कि 93 आसकर पुरस्कारों में किसे best international feature film के शरेणी में पुरस्कार दिया गया तो ध्यान रखेंगा जब हम लोग best international feature film की बात करते हैं तो ये पुरस्कार मिला है आपके another round को किसे मिला है another round को तो ध्यान रखेंगा अगर आपसे best movie की बात की जाए तो nomad land होगा लेकिन अगर best international feature film की बात की जाए तो आपका उत्तर होगा another round तो यहाँ पर B हो जाएगा correct अगला प्रश्न है कि 74 बात्ता पुरस्कारों में किस film को best film का पुरस्कार दिया गया अब हम लोग बात की बात कर रहे हैं तो ध्यान रखेंगा बात्ता में भी जो सर्वस्रेष्ट पुरस्कार है ये इसी को मिला है किसे नुमाद लेंड को ही मिला है तो फिलहाल D हो जाएगा यहाँ पर correct तो यह वही चलो जाओ वाली मूवी है जिसको आपके बात्ता में भी सर्वस्रेष्ट मूवी का पुरस्कार मिला है अगला प्रश्न है कि 74 बात्ता पुरस्कारों में जो बेस्ट निर्देशक का पुरस्कार है यह किसको दिया गया तो यह पुरस्कार भी मिला है आपके स्लो जाओ को किसे मिला? स्लो जाओ को मिला option यहाँ पर D हो जाएगा correct और इन्होंने जो मूवी बनाई है उसका नाम ही है नुमाद लेंड अगला प्रश्ण है कि 74 बाक्टा पुरस्कारों में बेस्ट अक्टर इन लीडिंग रोल का जो पुरस्कार है यह किसको दिया गया? तो यह पुरस्कार मिला है आपके एंथोनी होपकिन्स को यानि कि जो आपके आसकर में टॉप पे रहे थे मतलब बेस्ट अबनीता रहे थे वही यहाँ पर भी रहे है मूवी भी सेम ही है तो ध्यान किएगा ओप्सन डी हो जाएगा यहाँ पर अगला प्रश्ण है कि 74 बाक्टा पुरस्कारों में किस अबनेत्री को लीडिंग रोल के लिए पुरस्कार दिया गया है तो यह पुरस्कार सेम वही है Francis Mac Dormand ध्यान किएगा इनके बारे में यह आपकी वही है जिनको ओस्कर में बेस्ट अबनेत्री का पुरस्कार मिला था और इन्ही को भाक्टा में भी मिला है तो भी हो जागा यहाँ पर करक्ट तो ध्यान किएगा इन्हों ने आपके Nomadland Movie में काम किया था अगला प्रश्न है कि बाक्टा पुरस्कारों का जो आयोजन है यह Royal Albert Hall में किया जाता है बताएए Royal Albert Hall आपको किस सहर में देखने को मिलेगा तो यह जो आपका Hall है वो आपको मिल जाएगा London में कहाँ पर है England के London में है तो C हो जाएगा यहाँ पर Correct अगला प्रश्न है कि 78 वे Golden Globe अवार्ड में किस फिल्म को ड्रामा सरेणी में बेस्ट फिल्म का अवार्ड दिया गया काफी महत्मोर प्रश्न है अब हम लोग Golden Globe की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर भी मिला है नोमाद लेंड को ज्यान केगा बार्टा की बात हो आस्कर की बात हो या फिर आपके Golden Globe की बात हो सभी में नोमाद लेंड को बेस्ट मूवी का पुरस्कार मिला तो B हो जाएगा यहाँ पर Correct अगला प्रश्न है कि 78 में Golden Globe पुरस्कारों में किसको ड्रामा स्रेणी में बेस्ट अभनीता का पुरस्कार दिया गया तो यहाँ पर अगर हम लोग बेस्ट अभनीता के बात करेंगे तो यह पुरस्कार मिला है चैडविक बोस्मैन को अब यहाँ पर आपको थोड़ा ध्या रखना है कि अन्थोनी हॉपकेंस सहाब को नहीं मिला है यह मिला है चैडविक बोस्मैन को तो आप्सन C हो जागा यहाँ पर Correct अगला प्रश्न है कि 78 में Golden Globe पुरस्कारों में ड्रामा स्रेणी में किसको बेष्ट अभनेत्री का पुरस्कार दिया गया है तो यह जो पुरस्कार है यह मिला है एंडरा डे को किसे मिला एंडरा डे को मिला तो आप्सन D हो जागा यहाँ पर Correct तो इन्होंने एक मोवी में काम किया था जिसका नाम है The United States Versus Billy Holiday और इसी के लिए इनको यह पुरस्कार मिला है तो D हो जाएगा Correct अच्छा अब हम लोग कुछ प्रेशने डिसकस करेंगे जो की आपके International Film Festival of India से जुड़े हुए है और यहाँ पर 51 वाले से जुड़ा है ध्यारत किएगा कि जो 51 इसका एडिसन था वो आपके जनवरी में ही हुआ था और जो आपका यहाँ पर 52 वा एडिसन है यह हुआ था नॉम्बर में तो COVID के कारण दोनों एडिसन एक ही साल हुए है आपसे पूछा जा रहा है कि जो पहला यह फेस्टिवल है यह कब आयोजित हुआ था तो पहली बार यह आयोजित हुआ था 1952 में B हो जाएगा करेक अगला प्रशन है कि जो हमारा IFFI था इसके 51 संस्क्रण में फोकस देश कौन सा था तो अगर हम लोग 51 एडिसन की बात करते हैं तो फोकस देश था बंगला देश कौन था बंगला देश था D हो जाएगा फिलहाल करेक अगला प्रशन है कि IFFI के 51 संस्क्रण में किसके जन्मसताबदी वर्स को चिन्हित किया गया है तो इस साल यारे के 2000 केस में जो हमारे सत्जीत रेश साहब थे उनका जन्मसताबदी वर्स था तो option A हो जाएगा करेक अगला प्रशन है कि IFFI के 51 संस्क्रण में किस देश की Another Round ओपनिंग फिल्म रही थी तो Another Round के अगर हम बात करें ये आपके है डेनमार्क की मूवी थॉमस बिंटरवर्ग इसके डिरेक्टर है तो A हो जाएगा करेक अगला प्रशन है कि IFFI के 51 संस्क्रण में किसे Golden Picoke Award से सम्मानित किया गया है तो यहाँ पर जिस मूवी को Golden Picoke Award मिला है उसका नाम है Into the Darkness क्या नाम है? Into the Darkness नाम है C हो जाएगा यहाँ पर करेक्ट अगला प्रशन है कि IFFI के 51 संस्क्रण में IFFI UNESCO गाधी मेडल से किसको सम्मानित किया गया तो यह जो पुरसकार है वो मिला है आपके 500 मेटर नाम की मूवी को किसे मिला 500 मेटर नाम की मूवी को तो D हो जागा फिलाल करेक्ट तो इस प्रकार से हमने जितने भी आपके महत्पून फिल्म पुरसकार थे उनसे जुड़े हुए प्रशनों को डिसकस कर लिया है अगर आपने वीडियो को धान से देख लिया केवी गुरुजी डॉट इन से PDF को डाउनलोड करके 3-4 बार रिवाइज कर लिया तो आपके किसी भी एक्जाम में अगर फिल्म पुरसकारों से प्रशनाते हैं तो संभौता हुआ इस वीडियो से बाहर नहीं होगा वीडियो को समय देने के लिए आपको बहुत-बहुत धन्यवाद जै हिंद, जै भारत और सबसे जरूरी पढ़ेगा भारत तो बढ़ेगा भारत